नमस्कार, लर्न EXAM चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए कांग्रेस पार्टी के प्रेसिडेंट्स की लिस्ट लेकर आए हैं आफ्टर इंडिपेंडेंस, यानी कि आजादी के बाद 1948 तक अभी तक कौन-कौन कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष हुए हैं, आज उनके बारे में हम बताएँगे। उनका पीरियड क्या था और उनके कुछ स्पेशल फीचर्स को भी हम आपके सामने रखेंगे। तो हम देखेंगे आफ्टर इंडिपेंडेंस, आजादी के बाद सबसे पहले पीवी सीतारमैया जी कांग्रेस पार्टी के प्रेसिडेंट बने। ये 1948 से 49 तक प्रेसिडेंट रहे। इसके बाद पुरुषोत्तम दास टंडन जो है वो कांग्रेस पार्टी के प्रेसिडेंट बने। ये 1950 में कांग्रेस पार्टी के प्रेसिडेंट बने थे। इसमें 1950 में ये कांग्रेस के अध्यक्ष पद के लिए बहुत गंभीर प्रकार की प्रतियोगिता उत्पन्न हो गई थी। तीन उम्मीदवारों ने इसमें हिस्सा लिया था। एक पुरुषोत्तम दास टंडन, इन्हें सरदार वल्लभ भाई पटेल का समर्थन मिला हुआ था। दूसरे जे बी कृपलानी, जिन्हें नेहरू जी का समर्थन प्राप्त था, और तीसरे शंकर राव। और अंत में जो है वो पुरुषोत्तम दास टंडन की जीत हुई और ये 1950 में कांग्रेस पार्टी के प्रेसिडेंट बने। उसके बाद जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस पार्टी के प्रेसिडेंट बने हैं, जो कि 1951 से 54 तक प्रेसिडेंट रहे हैं। फिर यूएन ढेबर प्रेसिडेंट हुए हैं 1955 से 59 तक। उसके बाद इंदिरा गांधी जी प्रेसिडेंट हुई हैं 1959 में। ये एक, अ, कांग्रेस का ये स्पेशल सेशन हुआ था, उसमें इंदिरा गांधी जी प्रेसिडेंट बनी है। इसके बाद नीलम संजीव रेड्डी कांग्रेस के प्रेसिडेंट हुए हैं, 1960 से 63 के पीरियड में ये रहे हैं और बाद में ये इंडिया के सिक्स्थ प्रेसिडेंट बने हैं 97, 1977 से 82 के बीच, के बीच में ये प्रेसिडेंट रहे हैं। उसके बाद कामराज प्रेसिडेंट हुए हैं 1964-67 में ये कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे। उसके बाद निजलिंगप्पा 1968 से 69 तक कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे हैं। उसके बाद दलित नेता चिंतक जगजीवन राम 1970 से 71 तक कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे। आफ्टर that Shankar Dayal Sharma 72 से 1972 से 74 तक कांग्रेस पार्टी के प्रेसिडेंट रहे और बाद में ये भारत के नौवें राष्ट्रपति बने थे। इनके बाद देवकांत बरुआ 75 से 77 तक कांग्रेस पार्टी के प्रेसिडेंट रहे हैं और इन्हीं देवकांत बरुआ ने नारा दिया था, Indira is India and India is Indira. आपातकाल के दौरान कांग्रेस पार्टी के यही अध्यक्ष थे देवकांत बरुआ जी। इसके बाद इंदिरा गांधी प्रेसिडेंट हुई हैं, जो कि 1978 से 83 तक प्रेसिडेंट रही हैं। उसके बाद राजीव गांधी प्रेसिडेंट हुए हैं, 1985 से 1991 तक ये प्रेसिडेंट रहे हैं। उसके बाद पीवी नरसिम्हा राव प्रेसिडेंट हुए हैं, 1992 से 94 तक प्रेसिडेंट रहे हैं। फिर सीताराम केसरी प्रेसिडेंट हुए हैं 1996 से 98 तक। उसके बाद सोनिया गांधी जी 1998 से 2017 तक कांग्रेस की प्रेसिडेंट रही हैं। और उसके बाद राहुल गांधी 2017 से 2019 तक प्रेसिडेंट रहे हैं। और 2019 में फिर से सोनिया गांधी जी जो हैं अभी तक कांग्रेस पार्टी की प्रेसिडेंट हैं। यहाँ आपको बताना चाहूँगा, there is a total of 61 people have served as the president of Indian National Congress since its formation. Its form, uh, it was formed in 1885, and Sonia Gandhi is the longest serving president of the party, having held the office for over 21 years. And Maulana Abul Kalam Azad was the second longest serving president, but he was the first longest serving president during British period. यानी कि आफ्टर इंडिपेंडेंस सबसे लंबा समय, या मतलब ओवरऑल कहें तो ओवरऑल सबसे लंबा समय सोनिया गांधी जी का रहा है और दूसरे नंबर पर मौलाना आजाद का। लेकिन ब्रिटिश पीरियड में जो कांग्रेस पार्टी का सबसे लंबा पीरियड, कांग्रेस पार्टी का सबसे लंबा प्रेसिडेंट जो रहा है सबसे लंबे समय तक, वो मौलाना अब्दुल कलाम अबुल कलाम आजाद रहे हैं। Manmohan Singh became the first PM not to be the president of the party since establishment, जब से पार्टी बनी है। और इसमें एक प्रैक्टिस जो है इंदिरा गांधी ने डाल दी थी, since establishment of the practice of the president holding both positions. ये जो है इंदिरा गांधी ने एक डाला था कि जो प्रेसिडेंट, जो प्राइम मिनिस्टर होगा वही कांग्रेस पार्टी का प्रेसिडेंट होगा। तो इसमें हम आगे देखेंगे कि आफ्टर इंडिपेंडेंस सिर्फ दो महिलाएँ जो हैं वही कांग्रेस पार्टी की अध्यक्ष बनी है आफ्टर इंडिपेंडेंस। एक है इंदिरा गांधी और दूसरी है सोनिया गांधी जी। और ड्यूरिंग द ब्रिटिश पीरियड तीन महिलाएँ थीं, एनी बेसेंट, सरोजिनी नायडू और नलिनी सेन गुप्ता, जो कि कांग्रेस पार्टी की प्रेसिडेंट रही थीं।
आफ्टर इंडिपेंडेंस कांग्रेस पार्टी ने अभी तक in total seven prime minister दिए हैं, जिसमें कि एक जो है वर्किंग प्राइम मिनिस्टर थे। तो इसमें सीक्वेंस उनका जो है जवाहरलाल नेहरू है, उसके बाद गुलजारीलाल नंदा जो कि पहले भारत के कार्यवाहक प्रधानमंत्री थे, उसके बाद लाल बहादुर शास्त्री, फिर इंदिरा गांधी हैं, फिर राजीव गांधी, उसके बाद पीवी नरसिम्हा राव और उसके बाद मनमोहन सिंह। तो ये सात लोग जो हैं कांग्रेस पार्टी से प्रधानमंत्री बने हैं। अगर हम कांग्रेस पार्टी के ब्रिटिश पीरियड के सेशन को देखें तो इसके जो सेशन है सबसे ज्यादा कलकत्ता में हुए थे दस बार, मद्रास में सात बार हुए थे और बॉम्बे में छह बार हुए थे। यूपी में कुल आठ बार सेशन हुए थे ब्रिटिश पीरियड में कांग्रेस पार्टी के, इसमें से तीन बार इलाहाबाद में, तीन बार लखनऊ में और एक एक बार बनारस और कानपुर में हुआ था। जो है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट जानकारियां हैं बहुत ही। हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको कैसा लगा। Thank you.